प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दस की विज्ञान की वर्कशीट नंबर थर्टी फाइव करेंगे। विज्ञान की वर्कशीट नंबर थर्टी फाइव, मानव नेत्र और रंगीन संसार, ये हमारा लेसन है। तो इस लेसन में बच्चों आज पूर्ण आंतरिक परावर्तन के बारे में पढ़ेंगे और अपवर्तन के बारे में भी पढ़ेंगे। सबसे पहले आप देखिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है। जब एक प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है, सघन माध्यम क्या होता है? जिसका घनत्व ज़्यादा हो, और विरल माध्यम जिसका घनत्व कम होता है। सघन माध्यम से जब विरल माध्यम में प्रकाश की किरणें गुजरती हैं तब क्या होता है? आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक हो जाता है। तो आपतन कोण जो है वो क्रांतिक कोण से अधिक हो जाता है, तो प्रकाश सघन माध्यम में परावर्तित हो जाती है, वापस परावर्तित उसी माध्यम में हो जाती है। इसे ही पूर्णांतरिक परावर्तन माना जाता है बच्चों। जब आपतन कोण क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए तब ये घटना संभव है, वरना ये घटना नहीं हो सकती। पूर्णांतरिक परावर्तन की कुछ स्थितियां हैं, दो स्थितियां इसमें होनी जरूरी हैं, तभी पूर्णांतरिक परावर्तन संभव है। प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए, और दूसरी है आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होना चाहिए। आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होना चाहिए। क्रांतिक कोण को आपतन कोण के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिसके लिए अपवर्तन कोण नब्बे डिग्री होता है। क्रांतिक कोण को आपतन कोण के रूप में ही परिभाषित किया जाता है, जिसके लिए अपवर्तन कोण कितना होना चाहिए? नब्बे डिग्री होना चाहिए। जब अपवर्तन कोण नब्बे डिग्री हो जाता है तब हम कह सकते हैं कि ये क्रांतिक कोण है। वायुमंडलीय अपवर्तन देखिए, सितारों का टिमटिमाना, सितारे किस प्रकार से टिमटिमाते हैं? जब तारे का प्रकाश वायुमंडल में प्रवेश करता है तो वह अपवर्तन से गुजरता है। जब ये तारों का प्रकाश वायुमंडल में प्रवेश करता है तो उसका कई बार अपवर्तन होता है। इसके कारण प्रकाश की अभिलंब की ओर झुक झुकते ही अपवर्तनांक बदल जाता है। क्या होता बच्चों? वायुमंडल में वायु की अनेक परतें होती है, कहीं ठंडी वायु होती है, कहीं गर्म वायु होती है, इस तरह से अनेक परतें बन जाती है। और प्रकाश जब इन परतों से गुजरता है तो उसका कई बार अपवर्तन होता है, जिसकी वजह से तारे हमें टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। तारों की स्पष्ट स्थिति वास्तविक स्थिति से थोड़ा भिन्न दिखाई देती है।
इसी वजह से थोड़े से वो भिन्न दिखाई देते हैं। उनकी वास्तविक स्थिति से थोड़ी सी उनकी स्थिति आभासी प्रतीत होती है। चूँकि पृथ्वी के वायुमंडल की भौतिक स्थिति अब स्थिर नहीं है, तारों की स्पष्ट स्थिति बदलती रहती है, इसलिए ये तारे टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। अग्रिम सूर्य का प्रकाश और विलंबित सूर्य सूर्यास्त। सूर्य वास्तविक सूर्योदय से दो मिनट पहले दिखाई देने लगता है और सूर्यास्त के दो मिनट बाद तक दिखाई देता रहता है। यह वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है। टिंडल प्रभाव, जब प्रकाश की किरणें पानी की छोटी बूंदों, धूल के निलंबित कणों आदि से, जिन्हें कोलाइडल कण कहा जाता है, से टकराती हैं तो किरण का मार्ग दिखाई देने लगता है। इसे टिंडल प्रभाव के नाम से जाना जाता है। प्रकिरणित प्रकाश का रंग कोलाइड कोलाइडी कणों के आकार पर निर्भर करता है। बहुत महीन कण मुख्य रूप से नीले प्रकाश को बिखेरते हैं, जबकि बड़े आकार के कण लंबी तरंगदैर्ध्य के प्रकाश को बिखेरते हैं। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो हवा के महीन कण, हवा में धूल कण होते बच्चों, महीन कण होते, छोटे छोटे कण होते हैं, उनसे प्रकाश जब टकराता है तो लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग का अधिक मजबूती से प्रकीर्णन हो जाता है। तो ये जो कण हैं प्रकाश को बिखेरते हैं और नीले रंग को ये प्रदर्शित करते हैं, जिसकी वजह से नीला रंग आकाश का दिखाई देता है। तो ये किसकी वजह से संभव है? वायुमंडलीय प्रकीर्णन के कारण ऐसा होता है। प्रकीर्णन एक पर, अलग परिघटना है जो कि अपवर्तन से मेल नहीं खाती है। अपवर्तन एक अलग परिघटना जबकि प्रकीर्णन एक अलग प्रकार की परिघटना है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आकाश नीला, आकाश का लाल रंग क्यों दिखाई देता है? सूर्योदय और सूर्यास्त के समय क्षितिज के पास सूर्य से हमारे प्रकाश हमारी आँखों तक पहुँचने से पहले हवा की मोटी परतों से गुजरता है और पृथ्वी के वायुमंडल में बड़ी दूरी से होकर गुजरता है। सूर्य के ऊपर प्रकाश अपेक्षाकृत कम दूरी की यात्रा करेगा, जिसके परिणाम स्वरूप सूर्य का श्वेत रंग दिखाई देगा। क्षितिज के पास अधिक अधिकांश नीली रोशनी और छोटी तरंग दैर्ध्य वाली कणों द्वारा दूर बिखरी हुई हैं, इसलिए हमारी आँखों तक पहुँचने वाला प्रकाश लंबी तरंग दैर्ध्य का होता है, इसलिए लाल रंग का हमें दिखाई देता है। तो बच्चों क्या है, ये देखिए क्षितिज के पास सूर्य है, सूर्यास्त, सूर्योदय।
नीले प्रकाश के प्रकीर्णन, प्रकीर्ण होने के, होने से सूर्य का रक्ताभ प्रतीत होना। किस रंग को प्रकीर्णित हुआ किया गया? नीले रंग को। नीले प्रकाश का प्रकीर्णन आप देख सकते हैं इस तरह से। सूर्य लगभग ऊर्ध्वाधर की स्थिति में, ऊपर की स्थिति में है। यहाँ रक्ताभ प्रतीत होता है, लाल रंग को प्रकीर्णित किया जाता है, जिसकी वजह से ये ऐसा प्रतीत होता है। निम्नलिखित परिघटना का वर्णन करें। सितारों का टिमटिमाना। तो बच्चों ऊपर हमने सितारों का टिमटिमाना घटना की थी, तो ये सितारों का टिमटिमाना है, इसमें आप ये लिख सकते हैं तीनों लाइनें। उसके बाद अन्य परिघटनाएं दी गई हैं, उसमें ये दी गई आकाश का नीला रंग, आकाश का नीला रंग, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल रंग दिखना। लाल रंग वाला क्वेश्चन ये है, इसमें आंसर ये लिखेंगे। सूर्योदय, अग्रिम सूर्य और निलंबित सूर्यास्त। तो बच्चों ये आकाश का नीला रंग क्यों दिखाई देता है, ये वाला क्वेश्चन है, ये आंसर लिख देंगे। और अग्रिम सूर्य का प्रकाश और विलंबित सूर्यास्त का आंसर यहाँ से आप लिखेंगे। तो बच्चों ये थी आपकी science की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।